गुड मॉर्निंग एवरीवन, दोस्तों स्वागत है आपका Prepp Pointers में। Today is twenty third of August और आज जो सेवन टॉपिक्स हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक बार ब्रीफली देख लेते हैं कौन कौन से हैं। एंटी हाइपर हाइड्रोजन फोर, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। लगभग ये टॉपिक प्योर साइंस से आता है, जहां पे हम लोग एंटी मैटर और मैटर के बारे में बात करेंगे। जब हमारा यूनिवर्स बना था, यानी कि जब बिग बैंग हुआ था, तो उस समय पूरे वर्ल्ड में दो तरह के मैटर बने थे, एंटी मैटर और मैटर। उस कॉन्टेक्स्ट में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं, क्योंकि अभी तक का सबसे हैवी एंटी मैटर हम लोगों ने डिस्कवर किया है। उसके अलावा I C D R A two T N P D B P ये क्या है, आ, इसके बारे में बात करेंगे। जीन एडिटिंग के लिए कैसे इस टूल का हम लोग यूज कर सकते हैं। Magma ocean on the moon, Chandrayaan three ने बड़ी ही लैंडमार्क एक डिस्कवरी की है मून के सरफेस के ऊपर, उसके बारे में बात करेंगे। उसके अलावा उड़ीसा के अंदर जो हमारा सिमलीपाल टाइगर रिजर्व है, इसके बारे में थोड़ा बात करेंगे। उसके अलावा डम्बर डैम ये क्या है, आ, क्योंकि इसकी वजह से बांग्लादेश के अंदर फ्लड आया है ऐसा माना जा रहा है, उस कॉन्टेक्स्ट में बात करेंगे। उसके अलावा ढांगर कम्युनिटी क्या होती है जो कि महाराष्ट्र से बिलोंग करती है, क्यों ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं, इनका लाइफस्टाइल थोड़ा उसके बारे में जानेंगे, कम्युनिटी के बारे में, क्योंकि community based scheduled tribes and these community based questions exam में बहुत आते हैं। उसके अलावा चीतल के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे, ठीक है। चलिए तो बढ़ते हैं सीधे पहले टॉपिक पे, एंटी हाइपर हाइड्रोजन फोर। ठीक है, देखिए जब बिग बैंग हुआ था, बिग बैंग के टाइम पे, अब, अब हो आपको पता होगा बिग बैंग क्या होता है। बिग बैंग दुनिया का आज तक का सबसे बड़ा एक्सप्लोजन था, अराउंड 13.8 13.7 बिलियन ईयर्स अगो। ठीक है, उस समय यूनिवर्स नहीं हुआ करता था। तो जितनी चीजें हम लोग देखते हैं या फिर जो नहीं देखते हैं, जैसे डार्क एनर्जी, डार्क मैटर वगैरह, वो सब एक ही जगह पे कॉन्सेंट्रेट हुआ करती थी। तो ये सिंगल सा पॉइंट हुआ करता था जिसे सिंगुलैरिटी कहते हैं, आपके इलेवंथ स्टैंडर्ड के एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है। तो इसके अंदर जब एक्सप्लोजन होता है तो दो चीजें बनती हैं, मैटर और एंटी मैटर। ठीक है, मैटर और एंटी मैटर। मैटर मतलब जो हम लोग चीजें देखते हैं, छू सकते हैं, टच कर सकते हैं, मतलब जैसे हमारे एटम्स हो गए, hydrogen, lithium, helium, carbon, nitrogen, ये सब मैटर होता है। ठीक है, इनसे मिलके बाकी सारी चीजें बनती हैं। इनके ही अपोजिट एक और मैटर बना था, जिसे उसके उनके अपोजिट एक एंटी मैटर भी बना था। एंटी मैटर के अंदर मास वगैरह सब कुछ सेम होता है जैसा कि मैटर का होता है, लेकिन इसकी प्रॉपर्टी जो है वो डिफरेंट होती है, चार्ज डिफरेंट होता है। ठीक है, जैसे किसी मैटर के ऊपर अगर पॉजिटिव चार्ज है तो एंटी मैटर के ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा, बाकी सब चीजें सेम होता है, एग्जैक्टली अपोजिट कॉपी होता है वो मैटर का। लेकिन over a period of time world से एंटी मैटर धीरे धीरे खत्म होने लगा और मैटर एग्जिस्ट करने लगा, और आज पूरे यूनिवर्स के अंदर मैटर एग्जिस्ट करता है, एवरीबॉडी नोज that. लेकिन आज तक साइंटिस्ट लोगों को यह पता नहीं है ऐसा क्यों हुआ, क्यों एंटी मैटर धीरे धीरे खत्म हो गया और मैटर ने डोमिनेट किया। तो उसके बारे में रिसर्च चलती रहती है। और अभी ऐसी ही रिसर्च एक न्यूयॉर्क के अंदर की गई है। वहां पे एक जो है Relativistic heavy ion collider RHIC के अंदर एक्सपेरिमेंट किया गया, जहां पे 6 बिलियन पार्टिकल्स को आपस में कोलाइड करवाया गया। मतलब जैसे बिग बैंग के समय पे जो इवेंट हुआ था उसको ही रेप्लिकेट करने की यहाँ पे कोशिश की। इन 6 बिलियन पार्टिकल में से 16 anti hyper hydrogen 4 nucleus produce हुए हैं। तो बेसिकली एक एंटी मैटर है और अभी तक का सबसे हैवीएस्ट एंटी मैटर इसको माना जाता है। इसको स्टडी करके हमें ये पता चल सकता है कि वही पूरी दुनिया में एंटी मैटर क्यों एग्जिस्ट नहीं करता या बहुत कम होता है और मैटर क्यों एग्जिस्ट करता है, तो ये पता चल सकता है। तो this is the heaviest anti matter nucleus which is ever detected. Composition क्या है इसकी? इसके अंदर एक एंटी प्रोटॉन होता है, जैसे हमारे पास प्रोटॉन होता है जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, एंटी प्रोटॉन के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। मास सेम होता है, चार्ज अलग अलग होता है। जैसे दो यहाँ पे एंटी न्यूट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, एक यहाँ पे एंटी हाइपरॉन होता है। एंटी हाइपरॉन बेसिकली एक, एक ऐसा, ऐसा प्रोटॉन होता है जिसके अंदर क्वार्क्स होते हैं। वैसे तो हर प्रोटॉन के अंदर, न्यूट्रॉन के अंदर क्वार्क्स होते हैं, तीन क्वार्क होते हैं बेसिकली, ठीक है, उनका मिलके वो बनता है, लेकिन इसके अंदर वो उल्टी डायरेक्शन में घूम रहे हैं, इसलिए इसको हम लोग एंटी बोलते हैं। इसका बहुत ही शॉर्ट लाइफ स्पैन होता है, ठीक है। उसके अलावा मासेस वगैरह तो इसके अंदर सेम ही होता है। तो कुछ की टर्म्स जो हम लोगों ने यहाँ पे यूज किए हैं, जैसे एंटी पार्टिकल्स आप समझ ही गए होंगे, जो हमारे सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, पॉजिट्रॉन वगैरह, ठीक है, इनका ही जो अपोजिट होता है उसे एंटी पार्टिकल्स बोलते हैं। मास सेम होता है, बार बार बता रहा हूं, मास बिल्कुल सेम होता है, सिर्फ चार्ज डिफरेंट होते हैं। बेरियन क्या होता है? ये एक प्रोटॉन होता है और न्यूट्रॉन होता है जिसके, जिसको हम लोग बेरियन कहते हैं, लेकिन एंटी बेरियन के अंदर अपोजिट चार्ज होता है। क्वार्क्स क्या होता है मैंने आपको बता ही दिया, जैसे हमारे प्रोटॉन्स होते हैं, प्रोटॉन्स जो है वो तीन क्वार्क से मिलके बनता है, हमारा न्यूट्रॉन भी जो है वो तीन क्वार्क से मिलके बनता है। तो जब हम लोग कहते हैं ना कि भैया एटम सबसे, एटम जो है वो सबसे छोटा एलिमेंट, ऐसा नहीं होता। एटम्स के अंदर भी सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, उन सब एटॉमिक पार्टिकल्स के अंदर भी पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है। तो एटम प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन से मिलके बनता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन भी किसी चीज़ से बने हुए हैं ना, प्रोटॉन भी किसी चीज़ से बने हुए हैं, न्यूट्रॉन भी बने हुए हैं, ठीक है, उन्हें क्वार्क्स कहते हैं। Anyways, I S D R A two T N P D ये क्या है? ये एक जीन एडिटिंग का टूल है जो अभी अभी हम लोगों ने डिस्कवर किया है। किस किस ने डिस्कवर किया है? हमारा जो आईसीएमआर है, Indian Council of Agriculture Research, इन्होंने कोलैबोरेट किया था एक अमेरिकन यूनिवर्सिटी के साथ। इन दोनों ने मिलके एक ऐसा बहुत ही छोटा टूल डिस्कवर किया है या इन्वेंट किया है जो कि प्लांट्स के अंदर जीन एडिटिंग कर सकता है।
ठीक है। अभी प्रेजेंटली हमारे पास जो जीन एडिटिंग के टूल हैं उसे हम लोग कहते हैं Cas nine and Cas twelve. Usually Cas nine का हम लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं। यहाँ से यूपीएससी में दो बार दो बार प्रीलिम्स में क्वेश्चन आ चुका है कैस नाइन। तो ये जीन एडिटिंग का एक टूल है। जीन एडिटिंग शायद आपको समझ में आता होगा, ये हमारा जैसे जेनेटिक कोड होता है, ये हमारा जीन होता है, ठीक है। ये हमारे जीन हमारी हमारी बॉडी के बारे में इंफॉर्मेशन उनके पास होती है। तो कौन सी बीमारी आपको हो सकती है, आपका हेयर कलर कैसा होगा, वो सब चीज़ें इस कोड के अंदर होती है। वैसे जैसे एक घर होता है, एक घर के अंदर जो बिल्डिंग ब्लॉक होता है वो ईंटें होते हैं, ब्रिक्स होती हैं, है ना। जैसी ब्रिक्स होंगी वैसे ही घर बनेगा, उनके स्ट्रक्चर के हिसाब से ही बनेगा, है ना। तो उसी तरह से हमारी जो बॉडी होती है, हमारे जो सेल्स होते हैं, हमारे जो प्रोटीन्स होते हैं बॉडी में, सबका जो स्ट्रक्चर है वो ये डीएनए होता है बेसिकली, ठीक है। इनके इनको स्टडी करके हम पता लगा सकते हैं कि कोई पर्सन की बायोलॉजी कैसी होगी। तो ये बिल्कुल बिल्डिंग ब्लॉक होता है। और इनके अंदर अगर आपने कोई चेंजेस कर दिए तो आपकी पूरी बॉडी के अंदर चेंजेस हो सकते हैं, आपकी प्रॉपर्टीज बदल सकती हैं। डिजाइनर बेबी वाला कॉन्सेप्ट आजकल हम लोग इसी कॉन्टेक्स्ट में यूज करते हैं। तो जो कैस नाइन और कैस ट्वेल्व जो हम लोग जनरली यूज करते हैं जीन एडिटिंग के लिए, ये प्लांट्स के लिए उतना सक्सेसफुल नहीं होता, ठीक है। लेकिन क्योंकि इनका साइज बड़ा होता है, अभी जो टूल हम लोगों ने डिस्कवर किया है जिसका नाम ये वाला है, ठीक है, I S D R A two T N P D, नाम थोड़ा अजीब सा है बट एनीवेज, इसका ये कैस नाइन के आधे साइज का होता है। और इसीलिए जो प्लांट्स के जीन्स हैं उनको बहुत ही आसानी से इसके साथ एडिट किया जा सकता है। एडिट का मतलब होता है कि जनरली जो अनडिजायरेबल डीएनए होते हैं उनको आप रिमूव कर सकते हो, ठीक है। जैसे मान लो कोई प्लांट की वैरायटी है, ठीक है, वो बहुत ज्यादा डिसीज प्रोन है, किसी खास डिसीज के लिए प्रोन है, उसको वो खास डिसीज बहुत ज्यादा होता है, तो आप क्या कर सकते हो, इस जीन एडिटिंग के टूल से उसके उस प्रोटीन को कट कर सकते हो उसके डीएनए से, जिससे वो डिसीज उसको होता है। आपने पर वो कट कर दिया ना तो वो डिसीज उसको होगा ही नहीं। जैसे कोई प्लांट है, अगर वो बहुत ज्यादा वाटर की डिमांड करता है ग्रो करने के लिए, तो डेफिनेटली उसके लिए कोई ना कोई प्रोटीन रिस्पॉन्सिबल होगा। आप क्या करोगे, इस जीन एडिटिंग टूल से उसको कट कर दोगे तो वो कम पानी की डिमांड करेगा। तो इस जीन एडिटिंग के टूल से हम लोग अपनी प्लांट्स की प्रॉपर्टी को चेंज कर सकते हैं, ठीक है, उनकी यील्ड को इंक्रीज कर सकते हैं, डिसीज रेजिस्टेंस उनको बना सकते हैं, न्यूट्रिशनल कंटेंट उनके अंदर बढ़ा सकते हैं। तो ये बड़ा ही एक जबरदस्त सा टूल है। इसकी एफिशिएंसी भी ठीक ठाक है, 33.58% अभी फिलहाल इसकी एफिशिएंसी है, जो कि जीन एडिटिंग में ठीक ठाक मानी जाती है, बहुत खराब नहीं है। आप 100% एक्सपेक्ट मत करो किसी चीज से, ठीक है। तो ये इसलिए जो है इसको यूज किया जाएगा। तो फ्यूचर में इस टूल का यूज करके हम लोग ऐसी क्रॉप्स बना सकते हैं, ऐसी वैरायटीज बना सकते हैं क्रॉप्स की जो कि ड्रोट रेजिस्टेंस होंगी, हीट रेजिस्टेंस होंगी, क्लाइमेट चेंज को भी सहन कर सकती हैं, उनके ऊपर डिसीज़ का अटैक भी कम होगा, पेस्ट अटैक कम होगा, ज़्यादा न्यूट्रिशन वैल्यू होगी, वो सब हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में इसका यूज़ है। तो कुछ टर्म्स जो यहाँ पे यूज़ किए गए हैं, जैसे टी एन पी डी, ये तो आपको बता ही दिया मैंने, वो प्रोटीन होता है।
जिसका यूज़ करके हम लोग जीन एडिटिंग का यूज़ कर सकते हैं। ये प्रोटीन हमारे डीएनए के अंदर होता है, इसे जंपिंग डीएनए जीन्स भी कहते हैं, क्योंकि ये हमारे डिफरेंट जो स्ट्रक्चर होता है डीएनए का, जीनोम का, उसके अंदर इधर से उधर जंप कर सकते हैं। क्रिस्पर नाइन टेक्नोलॉजी यूपीएससी में ऑलरेडी यहाँ से सवाल आ चुका है। इस टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं हम लोग जीन एडिटिंग के लिए। बेसिकली ये होता कुछ नहीं, एक, एक बैक्टीरिया का आरएनए डीएनए होता है, क्योंकि बैक्टीरियाज के ऊपर जब वायरस का अटैक होता है ना, तो बैक्टीरियाज इसी टेक्नोलॉजी का यूज करके अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं। ये उनके अंदर एक इनहेरेंट नेचर ने बनाया हुआ है। हम लोगों ने जब इसको डिस्कवर किया बैक्टीरिया के अंदर तो बड़ा कमाल की चीज हो गई। वही सेम टेक्नोलॉजी, मतलब टूल जो बैक्टीरिया यूज करते हैं जीन्स को कट करने के लिए हार्मफुल को, उसको हम लोगों ने भी यूज कर लिया। तो ये बेसिकली बैक्टीरिया की टेक्नोलॉजी है जो हम यूज कर रहे हैं, ठीक है। जीनोम तो आप समझ गए हो क्या होता है। Anyways, magma ocean on moon 4.44 billion years ago, ठीक है, जो अर्थ हुआ करती थी ये एक हॉट मोल्टन स्टेज में हुआ करती थी। तो 4.44 बिलियन ईयर्स अगो अर्थ कोई ऐसे हार्ड रॉक सॉलिड नहीं था जैसे आज है। तो एक बहुत बड़ा एक सेलेस्टियल बॉडी इसके साथ टकराई, जिसे लोग थिया कहते हैं। वो जब हमारी अर्थ के साथ कोलाइड किया तो अर्थ का बहुत सारा हिस्सा टूट के अलग हो गया, जिसे आजकल हम लोग मून कहते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि मून के ऊपर भी वही रॉक्स हैं, वही मटेरियल है जो कि अर्थ के ऊपर होता है। इंटरेस्टिंगली मून के सरफेस के ऊपर आपको काफी ज्यादा मैग्मा देखने को मिलेगा, क्योंकि इनिशियल फेज में मून के ऊपर भी काफी ज्यादा वोल्केनिक एक्टिविटी हुआ करती थी जैसे अर्थ के ऊपर होती है, और वो मैग्मा बाद में जाके वहां पे सॉलिडिफाई हो गया। अभी चंद्रयान थ्री ने, जो कि साउथ पोल के पास में लैंड हुआ था, उसने वहां पे उस मैग्मा के ओशन को आइडेंटिफाई किया है, ठीक है, जिसे आप लूनर मैग्मा ओशन कह सकते हो। आज नहीं बनता है वहां पे, आज के समय में मून पे कोई वोल्केनिक इरप्शन नहीं होता है, क्योंकि मून की जो कोर है वो ठंडी हो चुकी है। जैसे हमारे अर्थ के अंदर क्या होता है भाई, एक कोर होती है, है ना, एक हमारे पास मेंटल होता है और एक आउटर क्रस्ट होती है। वैसे मून के ऊपर भी हुआ करता था, लेकिन हमारी कोर और जो मेंटल है वो ठंडी नहीं है, उसके अंदर आज भी एक्टिविटीज होती हैं जिसकी वजह से अर्थ के ऊपर आपको वोल्केनिक इरप्शंस देखने को मिलते हैं। लेकिन मून के अंदर ऐसा नहीं है, ठीक है, मून ठंडा हो चुका है। लेकिन जब वो ठंडा नहीं था तो lot of volcanic eruptions used to be there, और वो मैग्मा वहां से निकला और वो सॉलिडिफाई हो गया। इस मैग्मा के अंदर ज्यादातर आपको कैल्शियम और एल्यूमिनियम रिच रॉक्स आपको देखने को मिलती हैं, क्योंकि यही मैग्मा जब ठंडा हो जाता है तो रॉक में कन्वर्ट हो जाता है, हार्ड रॉक में कन्वर्ट हो जाता है। अर्थ के ऊपर भी रॉक ऐसी ही बनी है, मैग्मा के ठंडा होने से बनती है। इन्हें हम लोग प्राइमरी रॉक्स कहते हैं। और यहाँ से यूपीएससी में मेंस में last to last year question भी आ चुका है प्राइमरी रॉक्स के बारे में।
कुछ रॉक्स के अंदर आपको मैग्नीशियम भी देखने को मिलता है मून के ऊपर। तो इससे पता चलता है कि वहां पे जो वोल्केनिक इरप्शन होते थे उनकी वजह से ये रॉक्स बनी हैं। तो बेसिकली हमें मून के सरफेस को स्टडी करने में इसमें हेल्प मिलेगा। जो डेंसिटी डिफरेंशिएशन प्रोसेस होती है उसकी वजह से सब होता है। अब ये डेंसिटी डिफरेंशिएशन अगर आपने ज्योग्राफी नहीं पढ़ा है तो शायद आपके लिए मुश्किल हो सकता है, इसलिए Current Affairs थोड़ा ट्रिकी होता है। Current Affairs आपकी फाउंडेशन और बेसिक कंटेंट के ऊपर बेस्ड होता है। कभी कभी आपको बेसिक कॉन्सेप्ट अगर नहीं समझ में आ रहे हैं, आपने नहीं पढ़ा है, तो Current Affairs को ग्रैब करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो पहले अपना Current Affairs साथ के साथ आप करते रहें, जैसे ज्योग्राफी इकोनॉमी में यहाँ पर तो बेसिक्स बहुत काम आते हैं, बेसिक्स के बिना Current Affairs समझना ऑलमोस्ट इंपॉसिबल ही हो जाता है। तो अपना साथ साथ जो है वो बेसिक्स कवर करते रहें, एनसीईआरटीज के ऊपर आप रिलाई कर सकते हो, अगर आप क्लासेस करते हो तो फिर तो टेंशन ही नहीं है। तो डेंसिटी डिफरेंशिएशन बेसिकली ये होता है कि जब अर्थ शुरुआत में मिक्स हुआ करता था हर चीज़ का, तो heavy elements, lighter elements, water vapour सब कुछ मिक्स हुआ करता था, लेकिन जो हल्के एलिमेंट थे वो बाहर की तरफ आ रहे थे लाइट, और जो हैवी थे वो नीचे कोर की तरफ जा रहे थे। तो ये जो हल्के एलिमेंट्स बाहर आते हैं वो वोल्केनिक इरप्शन की फॉर्म में आते हैं, और अर्थ पे जितने भी एलिमेंट होते हैं वो अपने आप को डेंसिटी के हिसाब से एडजस्ट कर लेते हैं अलग अलग लेयर्स के अंदर। जो सबसे हैवी होंगे वो सबसे नीचे होंगे, जो सबसे हल्के होंगे वो ऊपर की तरफ होंगे। इसी को डेंसिटी डिफरेंशिएशन प्रोसेस कहते हैं। ये अर्थ पे भी होता है, आज भी हो रहा है, ये मून के ऊपर भी होता था, अभी मून पे नहीं होता है क्योंकि वहां पे एक्टिविटी बंद हो गई है, प्लेट टेक्टोनिक वाली एक्टिविटी, ठीक है। उस कॉन्टेक्स्ट में आपने इसको याद रखना है। चलिए, Simlipal tiger reserve. Simlipal tiger reserve के आसपास पिछले काफी समय से एनिमल ह्यूमन कन्फ्लिक्ट देखने को मिल रहा है। स्पेशली जो एलिफेंट होते हैं वो आसपास के गांव में घुस जा रहे हैं क्योंकि उनको फूड कम पड़ गया है रिजर्व के अंदर में। तो अभी गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया है कि हम लोग वहाँ पे बैम्बू लगाएंगे, ठीक है। इस बैम्बू से जो हाथी हैं उनकी फूड रिक्वायरमेंट फुलफिल हो जाएगी, वो उस लिए जो है थोड़ा सा न्यूज़ में था। सिमलीपाल टाइगर रिजर्व हम लोग बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, पूरी तरह से फैक्चुअल सी इन्फॉर्मेशन है, ज़्यादा करवाने वाला इसमें कुछ है नहीं। ओडिशा के मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में होता है, जो कि ईस्टर्न घाट का भी एक यहाँ पे पार्ट बनता है। यहाँ पे रोलिंग हिल्स होती है। रोलिंग हिल का मतलब वो होता है जो जो बहुत ज़्यादा हाइट नहीं होती है इन हिल्स की, और इनके जो सरफेस है वो स्मूथ होते हैं। तो ऐसी माउंटेन्स जो छोटी होती हैं और जिनके स्लोप जेंटल होते हैं, स्टीप नहीं होते हैं, उसे रोलिंग हिल्स कहते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे रोलिंग हिल्स आपको देखने को मिलती हैं, कहीं कहीं पे डीप वैलीज, डेंस फॉरेस्ट वगैरह वो सब आपको देखने को मिलता है। हाईएस्ट पीक भी है यहाँ पे दो, छोटे ही हैं, ज़्यादा बड़े नहीं हैं, only one five five one five metre के रहते हैं। हिस्टोरिकल रेलिवेंस की बात करें तो यहाँ पे एक पेड़ मिलता है जिसका नाम है सिमूल। ये एक सिल्क कॉटन होता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में यहाँ पे पाया जाता है और इसी के नाम पे इसका नाम सिमलीपाल पड़ा हुआ है, ठीक है। 1973 में इसको टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किया गया था अंडर प्रोजेक्ट टाइगर, जो कि 72 73 में ही चलाया गया था इंदिरा गांधी के द्वारा।
और बाद में इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया 1980 में। 19 उसके अलावा 2009 के अंदर यूनेस्को के वर्ल्ड जो बायोस्फीयर रिजर्व है उसके अंदर भी इसको, जो मैप प्रोग्राम हम लोग बोलते हैं मैन एंड बायोस्फीयर, उसके अंदर भी जो है इसको यूनेस्को ने डाल दिया है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में आपने इसको याद रखना है। डाइवर्सिटी की बात करें तो बहुत ज़्यादा डाइवर्स है ये। यहाँ पे आपको मोस्ट डेसिडियस, ड्राई डेसिडियस सब तरह के पेड़ पौधे आपको देखने को मिलेंगे। बंगाल टाइगर यहाँ पे बहुत फेमस है, आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा यूनिक चीज़ है इसके बारे में वो है मेलेनिस्टिक टाइगर, यानी कि जो ब्लैक कलर के टाइगर्स होते हैं। नेचुरल फॉर्मेशन में दुनिया में शायद ही कहीं भी ब्लैक टाइगर्स आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। उनके अंदर कुछ जेनेटिक चेंजेस हो गए हैं बेसिकली, जिसकी वजह से उनकी बॉडी से जो मेलानिन है वो ज़्यादा रिलीज होता है। तो हमारे स्किन कलर के लिए वो मेलानिन ज़रूरी होता है। तो जो एलिफेंट का स्किन कलर है, फर कलर होता है, वो उस एक्स्ट्रा मेलानिन की वजह से होता है। तो वो ब्लैक टाइगर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। चलिए जी, Dumbur dam, Dumbur dam basically Agartala के पास में ही पड़ता है त्रिपुरा में। और because वहाँ पे पिछले कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा रेनफॉल हो रहा है, तो ये डैम बेसिकली ओवरफ्लो हो गया है। इस ओवरफ्लो होने की वजह से कुछ पानी जो है वो बांग्लादेश के अंदर भी चला गया है और वहां पे भी फ्लड आ गई है। बांग्लादेश के अंदर खुद भी बारिश हो रही है, वहां पे फ्लड वहां पे इस वजह से भी आया है। लेकिन बांग्लादेश वाले कह रहे हैं कि अरे नहीं भाई, इंडिया वालों ने जानबूझ के क्या किया, वो डुम्बुर डैम से पानी को रिलीज कर दिया है, हमारे यहाँ पे फ्लड आ गया है। और इस समय जो बांग्लादेश के अंदर इंडियन हाई कमिश्नर हैं उनको भी धमकियां मिल रही हैं कि हम आपके ऊपर अटैक कर देंगे, वो सारा कुछ करके। तो उस कॉन्टेक्स्ट में थोड़ा सा आपने इसको बस याद रखना है। दो छोटी छोटी रिवर्स हैं जिसका नाम है रेमा एंड शर्मा, आ, वो मिलती है तो वहाँ पे एक लेक बनती है। उसके अलावा जो रिवर है यहाँ पे गुमती, ठीक है, इसे गुमाती भी कहते हैं कुछ लोग, गुमाती भी कहते हैं, गुमती भी कहते हैं, गोमती भी कहते हैं। उस रिवर के ऊपर जो है ये डैम हम लोगों ने बनाया हुआ है। इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए इसको बनाया गया था। और ये लेक है बेसिकली यहाँ पे बहुत बड़ी इस डैम के पीछे, जिसके अंदर छोटे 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 लगभग 48 आइलैंड्स आपको देखने को मिलेंगे। ये जो लेक है ना, इसकी शेप बड़ी ज़बरदस्त है। इस लेक की शेप कुछ कुछ वैसी बनती है, समथिंग लाइक that. तो जैसे शिव का डमरू होता है ना, डमरू, तो उसके जैसी शेप है और इसीलिए इसका नाम जो है डुम्बुर पड़ा हुआ है। डुम्बुर मतलब डमरू, शिव का डमरू। बस उस कॉन्टेक्स्ट में आपने इसको याद रखना है। चलिए, ढांगर कम्युनिटी, महाराष्ट्र में ढांगर कम्युनिटी सड़कों पे है, प्रोटेस्ट कर रही है। वो क्योंकि एक सेमाई नोमैडिक ट्राइब है ये, इनके पास बकरियां वगैरह रहती हैं जिसको ये चराते हैं, ग्रेजिंग करवाने के लिए लेके जाते हैं। लेकिन पिछले कुछ सालों में वो जो ग्रेजिंग ग्राउंड है वो खत्म होते चले जा रहे हैं, ठीक है, इनको चराने के लिए जगह नहीं मिल रही है, इसलिए सड़कों पे आ गए हैं। तो उस कॉन्टेक्स्ट में आपने इस कम्युनिटी के बारे में थोड़ा सा याद रखना है। महाराष्ट्र के अंदर ये कम्युनिटी विमुक्त जाति एंड द नोमैडिक ट्राइब के अंडर में आती है। इंडिजेनस पेस्टोरल ट्राइब है। महाराष्ट्र के अलावा कर्नाटका, गोवा, मध्य प्रदेश और गुजरात, इन स्टेट्स में भी आपको देखने को मिलता है। मराठी भाषा बोलते हैं अगर आप महाराष्ट्र में हैं तो, कन्नड़ा बोलते हैं कर्नाटका वाले, कोंकणी बोलते हैं गोवा में जो है, और अपनी कुछ रीजनल जो लोकेशन के हिसाब से बोलते हैं। कल्चर प्रैक्टिस की बात करें तो इनका एक कॉमन डेटी है जिसे जो है खंडोबा कहा जाता है, जो कि हिंदू गॉड शिव के ही एक अवतार माने जाते हैं या फिर उनको ही अपने रीजनल कॉन्टेक्स्ट में ये लोग पूजा करते हैं। कुछ फेस्टिवल्स होते हैं यहाँ पे, जैसे पोला एक फेस्टिवल होता है जहाँ पे वो अपनी कैटल्स को वर्शिप करते हैं, ठीक है। और इनके लोकल संगीत होता है जिसे ओरल ट्रेडिशन के तौर पे ये लोग टाइम टू टाइम गाते हैं। उसके अलावा ये जो पूरी कम्युनिटी है ये ऑक्यूपेशन के हिसाब से अलग अलग सब ग्रुप के अंदर डिवाइड की गई है। जैसे होतकर ढांगर्स होते हैं वो शेफर्ड होते हैं, अहीर ढांगर्स काउहर्ड होते हैं, गाय वगैरह चराते हैं। जो खुदकर डांगर्स होते हैं वो ब्लैंकेट वीवर्स हैं, कंबल वगैरह की बुनाई करते हैं और ये वो इनके कम बनाए हुए कंबल वर्ल्ड फेमस हैं बेसिकली। ऑक्यूपेशन की बात करें तो ज़्यादातर ये कम्युनिटी ओरिजिनली पास्टोरल ही हुआ करती थी, लेकिन जिस तरह से चीज़ें बदली हैं मॉडर्न ज़माने में, ग्रेजिंग ग्राउंड कम हो गए हैं वो सब करके, तो कुछ ढांगर कम्युनिटी के लोग अभी आपको एग्रीकल्चर करते हुए देखने को मिलेंगे, बाकी कुछ और दूसरी जॉब्स वगैरह करने लगे हैं। इनके जो ग्रेजिंग ग्राउंड है वो कम क्यों हो गए हैं, अब सवाल ये भी है। इसके पीछे सबसे बड़ा रीजन यही है कि जो फॉरेस्ट राइट्स एक्ट है हमारा 1927, तो काफी सारी जगह को उस फॉरेस्ट के अंदर इंक्लूड कर दिया गया और इन फॉरेस्ट के अंदर ग्रेजिंग को सरकार के द्वारा बैन कर दिया गया। बहुत सारी जगह को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर में ले आए, कुछ जगह नेशनल पार्क्स के अंदर चली गई, तो जिसकी वजह से इनके ग्रेजिंग ग्राउंड बंद हो गए हैं। जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, जो फॉरेस्ट ऑफिशियल्स हैं, उनका कहना है कि साहब ये ग्रेजिंग करने से हमारा जो फॉरेस्ट है उसकी क्वालिटी खत्म हो जाती है। लेकिन ये लोग कह रहे हैं भाई ऐसा नहीं है, हम लोग हजारों साल से यहाँ पे ग्रेजिंग कर रहे हैं। जब अपनी गाय को वहां पे लेकर जाते हो, गोट को वहां पे लेकर जाते हो, तो उससे फॉरेस्ट की क्वालिटी डिक्लाइन नहीं होती है बल्कि इंप्रूव होती है, क्योंकि उससे फर्टिलिटी बढ़ती है। गाय गोबर भी करेगी, यूरिन भी करेगी, उससे फर्टाइल होता है फॉरेस्ट, कम नहीं होता है, ठीक है। लेकिन वो क्लैश यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली चल ही रहा है और फिलहाल वो लोग सड़कों पे हैं। उस कॉन्टेक्स्ट में आपने इसको याद रखना है। चीतल के बारे में थोड़ा सा बात कर सकते हैं। आ, चेन्नई का जो म्यूनसिपैलिटी एरिया है, ठीक है, वहाँ पे गोंडी नेशनल पार्क भी आपको देखने को मिलता है। कुछ जैसे वहाँ पे आईआईटी मद्रास है तो उसका भी बहुत बड़ा फॉरेस्ट एरिया है। तो चेन्नई म्यूनसिपल कम्युनिटी के अंदर में आपको काफ़ी चीतल देखने को मिलते हैं। लेकिन कितने चीतल हैं वहाँ पे, कहाँ से आते हैं, कहाँ जाते हैं, वो कुछ जानकारी अभी खास है नहीं। तो अभी ये उन्होंने कहा कि भाई हम लोग रिसर्च करेंगे, सर्वे करेंगे और ये पता लगाएंगे कि चेन्नई म्यूनसिपैलिटी के अंदर जो चीतल हैं उनका क्या स्टेटस है। उस कॉन्टेक्स्ट में बस ये न्यूज़ में था। चीतल के बारे में थोड़ा सा आपको याद रखना है। इंडिया, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका का ये नेटिव होता है, यहाँ पे पाया जाता है। डेसिडियस फॉरेस्ट, ग्रासलैंड्स वगैरह में आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि घास खाता है यूजली। मेल और फीमेल में थोड़ा फर्क होता है, मेल थोड़ा सा बड़ा होता है फीमेल के कंपैरिजन में। रेडिश ब्राउन कलर का इनका कोट होता है, उसके ऊपर व्हाइट कलर के स्पॉट्स होते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। और जिंदगी भर ये पैटर्न इनके ऊपर रहता है। इनके जो सींग होते हैं, ठीक है, जो एंटलर्स होते हैं वो एक मीटर तक हो सकते हैं, तीन फीट तक लंबे हो सकते हैं। बिहेवियर की बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा सोशल एक एनिमल है, ग्रुप्स में रहना पसंद करता है, दस बीस पचास सौ के ग्रुप में रहता है।
घास खाना पसंद करता है। और अगर प्रीडेटर्स की बात करें तो टाइगर, लेपर्ड, वाइल्ड डॉग्स वगैरह इनको खा जाते हैं, क्योंकि ये इनका फूड होते हैं। ब्रीडिंग की बात करें तो लगभग लगभग ये सारा साल ही ब्रीड कर सकते हैं, लेकिन फिर भी जो लेट स्प्रिंग या अर्ली समर होती है वहाँ पे थोड़ी ज़्यादा ब्रीडिंग ये लोग करते हैं। सात से आठ महीने तक का जेस्टेशन पीरियड होता है फीमेल का, और ज़्यादातर एक फीमेल जो है एक ही बच्चे को जन्म देती है, कभी कभी ट्विंस भी पैदा हो सकते हैं। आईयूसीएन की रेड लिस्ट के अंदर इसको लीस्ट कंसर्न की कैटेगरी में रखा गया, तो ज़्यादा डेंजर इसको बेसिकली एज सच है नहीं। उस कॉन्टेक्स्ट में बस आपको थोड़ा सा चीतल के बारे में याद करना है, ठीक है जी। चलिए, तो आज की सभा, आज का जो टॉपिक है यहीं पर समाप्त करते हैं। Thank you very much, all the best, जय हिंद।